आज हम बनाएंगे मसाला भेंडी, तो हमने ली है भेंडी, भेंडी को दोनों साइट से काट कर बीच में एक कट लगा देंगे, कुछ इस तरह हमने बाकी सब भेंडी काट ली है, देख सकते हैं आप चलो अभी मसाले की तयारी करते हैं, हमने लिया है दो बड़े चम्मच, सेंग दाना का कूट, एक सोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच कांदा लसुन मसाला, एक छोटा चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच लाल तिखट, छोटा चम्मच हल्दी और लसन का प अच्छे से मिक्स होने के बाद हम स्वादा नुसार उसमें डालेंगे नमक नमक को भी अच्छे से मिलाएंगे मसाले में हमारा मसाला अच्छे से रेडी हो चुका है अब हम इसे भेंडी के अंदर भर देंगे कुछ इस तरह भेंडी के अंदर मसाला भर के रेडी हो चुका है अब हम एक कडाई लेंगे कडाई गरम होने रखी है उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे तेल गरम होने के बाद हम उसमें डालेंगे राई एक छोटा चम्मच आदा चम्मच जीरा और एक पिंच हींग सबी चीजों को अच्छे से तड़कने देंगे और उसके अंदर डालेंगे मसाला भरी हुई भेंडी ये रेसिपी बहुत ही आसान है इसे कोई भी इजीली बना सकता है टीफिन के लिए बच्छों को ये बहुत पसंद आती है हम इसे अच्छे से हिलाएंगे तेल में सबी भेंडी अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके उपर रख देंगे ढगकन और धीमी आजपे इसे पकने देंगे बीच बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे और हिलाते रहेंगे ताकि नीचे ना लग जाए, फिर से ढखेंगे, अब देख सकते हो, हमारी भेंडी तैयार हो गई है अब थोड़ा हिलाएंगे, फिर से थोड़ा पकाएंगे हमारी मसाला भेंडी रेडी है